हेलो दोस्तों वेलकम बेक टुडे गुदाती चैस जोन आज के इस सेशन में हम लोग ओपनिंग ट्रैप के बारे में मतलब कौन सी ओपनिंग चले मैं बताता हूँ आज हम देखेंगे किंग्स गैमबिट दा किंग्स गैमबिट बहुत सारे लोग खिलते हैं लेकिन आपको पता है किंग्स गैमबिट में बहुत सारी ट्रैप्स है बहुत सारी वो सारी ट्रैप्स में आपको बताऊंगा मेरे पास टोटल मोर देन 20 ट्रैप्स है सिर्फ किंग्स गैमबिट के बारे में तो सभी ट्रैप्स सिखने के लिए आपको चैनल को सब्क्राइब जरू करना पड़ेगा दुर्का क्योंकि वन बाई वन कंटिन्यूज आपको ये ट्रैप्स मिल जाएगी तो किंग्स गैंबिट में टोटल कितने वेरियेशन होते हैं पहले मैं बताऊंगा किंग्स गैंबिट एक्सेप्टेड दुसरा जो है किंग्स गैंबिट डिक्लाइन और थर्ड जो है फॉक बियर काउंटर गैंबिट इसी लाइग में आता है तो तीनो वेरियेशन देख लेंगे सबसे पहले में सुरू करूंगा एक्सेप्टेड के बारे में तो किंग्स गैंबिट क्या होता है पहले तो यह देखते है किंग्स गैंबिट E4, E5, F4 इस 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 किंग्स गैंबिट किंग्स साइड का जो F वाला पॉन है वो हम साक्रिफाइस में देते है चलिए यहाँ पे एक्सेप्रेड यानि इसे मार के गेंबिट accept करने वाले black player ऐसे कैसे कैसे खेल सकते वो उसके reply क्या होते है यहाँ पर pawn take spawn उसके बाद bishop c4 अब यहाँ पर एक waiting मूँ है g5 black अगर इसको accepted नहीं करना चाहिए लेकिन pawn बच्चाने की अगर move करता है g5 support तो यहाँ आपको करना है h4 pawn break अगर black f6 से यहाँ पर support करता है तो completely white winning है बहुत ही कुछ moves में mate हो रही है compulsory फोर स्मूज आरे होंगे जैसे की queen to h5 check king e7 queen f7 check king d6 e5 check pawn takes e5 queen check then king e7 or queen into e5 checkmate कोई piece बीच में नहीं आता है king को कोई space नहीं है अराम से mate हो चलिए यह थी पहली trap against king's gambit दूसरी trap बताता हूँ आपको इस गेम में इससे पहले हमने देखा था black g5 इससे support करता है इस गेम में black similar मतलब bishop develop करके खेलता है तो क्या होगा d4 attack on bishop black को तूरन फी बिचब को बचाना चाहिए अगर कोई black player queen h4 check देता है तो क्या होता है तब trap में आएगा king f1 उसके बाद bishop बीच और यहाँ पे knight f3 queen के लिए एक ही best option है queen d8 उसके बाद bishop takes f4 knight e7 knight e7 इसलिए कि knight f6 में हम e5 करने वाले है तो knight e7 करता है यहाँ पे आपको करना है knight g5 अब अगर black ने यहाँ पे castle कर लिया तो तुरन white to play and win queen h5 force move h6 then bishop into f7 check king h8 और यहाँ पे आप video pause करके खुद move दोंड के बता सकते हुँए लेकिन मैं आपको बताऊंगा queen sacrifice after g takes और bishop check made है तो यह थी हमारी king's gambit में दूसरी trap चल लिए और भी trap देखेंगे ओके इस trap इस जो trap में हम देखेंगे knight f3 variation e4 f5 then knight f3 bishop c4 के बतले knight f3 bishop e7 कोई player ऐसा होते black के कि जो king's gambit के सामने simply game खिलना चाहते है जो कोई trap में फसना नहीं चाहते लेकिन उसके लिए भी एक खास द्यान लखें bishop c4 हमाने लिए best option है knight f6 यहाँ पे nc3 support knight takes pawn यह एक बहुत सारी जानीमानी opening है यहाँ पे बहुत सारे लोग knight takes c3 करते हैं then d5 और वो piece वापस लेते हैं white यहाँ पे क्या करेगा bishop sacrifice after this king into e6 then knight e5 check अब देखें continue check आएंगे और black का king check मैठ हो जाएगा king e6 queen d4 check force move है यहाँ पे king takes e5 force है उसके बाद d4 one more pawn sacrifice king takes d4 और एक brilliant move brilliant sacrifice bishop e देखो यहाँ पे pawn takes bishop possible नहीं क्योंकि queen takes knight check और उसकोछी समय में mate हो जाएगी अगर king takes bishop कर दिया तो फिर यहाँ पे queen e2 check king d4 queen takes e4 check सारे move force से अब देख सकते हैं यहाँ पे mate है बहुती कुछ time में तो यह थी king's gambit accepted और भी बहुत सारी moves है मैं दिखा रहा हूँ सब भी moves आप अपने look में note down कर लीजिए opponent कहीं भी mistake करे आप उसी time move उसे पकड़ सकते हैं दोस्तों अब जो trap में बताने जाने वाला हूँ वो बहुत ही जबर्जस्ट है accept rate में आप देखके shock हो जाओगे ऐसा भी होता है chest में e4 e5 f4 pontex pawn knight f3 d5 बहुत सारे black players सामने से counter करते हैं यहाँ पर white खे लेगा knight c3 pontex pawn knight tx pawn bishop g4 pinning सबको pinning पसंद है शुरू आज से pinning करना मैंने पहले भी बता है मेरे अगले वीडियो में पुराने वीडियो में कि pinning फैले से अच्छा नहीं है बहुत सारी games में हम pinning करने वाले ही loss हो जाते हैं इसमें कैसे होता है black loss देखिए queen e2 और यहाँ पे अगर black ने bishop 6 knight capture किया तो simple checkmate in one more है you can find it simple knight f6 mate इसमें बहुत मजाएगा दोस्तों चलिए और देखते हैं opening trap दोस्तों ये वाले trap जो है king's gambit accepted के against black player खिलेगा तो black से आप अगर king's gambit accepted करके game खिलना चाकते हो तो कैसे खिलना है इसके बारे में ये trap है आपके दिए चलिए e4 e5 f4 pawn takes pawn knight f3 यहाँ पे knight f6 e4 pawn पे attack अब most people यहाँ पे e5 ही करेंगे knight s5 knight c3 d6 pawn takes pawn या विशब शिफोर most जैदा तर विशब शिफोर अच्छी मुह है यहाँ पे pawn takes pawn करेंगे अब देखो अगर white लालस में आकर ये pawn accept करता है queen knight into e5 तो simple यहाँ पे black easily win होगा कैसे होगा कुछ tactics है जो मैं आपको बताऊँगा पहले तो queen s4 है अब only option है king g1 अच्छा option only यही है उसके बाद bishop e6 bishop को divert करना है और bishop exchange कर plan bishop takes c4 कर दिया अगर bishop takes c6 कर दिया तो यहाँ से सामने वाला clear loss में है knight g3 check pawn takes knight possible नहीं है क्योंकि यहाँ पर रुप मन रहा है तो king g1 king g1 only option है क्योंकि king f2 या e1 पर क्या होगा discovered check से आपको रुप मिल जाएगा तो king g1 only option है bishop check और यहाँ पर बहुत ही जबज़ टेक्टिक है आप यहाँ पर फोस्मूँ सारे calculate करो video post करो आपको मिल जाएगे और I'm sure आपको मिल गए होंगे यहाँ पर मैं बता रहा हूँ d4 और यहाँ black sacrifice करेगा bishop text d4 king के पास एक ही option है queen text d4 knight e2 check अब देखो fork आ रहा है तो king move करेगा तो आपको queen मिल जाएगी और अगर knight text knight किया तो आपको मेट हो जाएगी तो यह थी trap accepted में black के side कुछ modes है जो मैं थोड़ा return करना चाहूँगा h cross g3 जैसे मैंने बता है कि knight g3 में h cross g3 में क्या होता है अगर h cross g3 किया तो queen x1 check king e2 और queen d1 check king text d1 और f cross e6 तो यहाँ पर completely white flavor में है इस position में f cross e6 में white flavor में इसलिए यहाँ थोड़ा ध्यान दखना है आपको king d1 queen text और यहाँ पर आपको queen text d1 किये भीना खेलना है queen text d1 तो यह भी black की favor में जेम हो जाएगी तो चलिए और भी trap देखेंगे accepted में king's gambit accepted में सारे traps आप एक book में not down करें पूरी opening आपकी तैयान हो जाएगी देख अलकि मैं detail में पूरी opening आपको वैसे भी बता रहा हूँ लेकिन अभी मेरा जो विसे चल गाया है subject है only opening traps तो फिलाल हम सारे वीडियो opening trap पे ही बनाएंगे इसलिए जो लोग interested है opening traps में वो लोग तो 100% सब्सक्राइब करते रखें दोस्तों नेक्स ट्रैप देखते हैं ओके यह वाली जो ट्रैप है knight f3 variation में e4 e5 f4 e cross f4 knight f3 g5 bishop c4 bishop c4 में यहाँ पे bishop g7 d4 g4 यहाँ आपको एक बहुत ही shocking mood दिखा रहा है surprise mood दो sacrifice bishop इनको आपको पॉंटेक्स night और यहाँ करना है castle pontex d2 यहाँ पे आपको question mark लगा देना है बहुत ही blunder mode है क्यों कि सारे moves course हो जाएगी यहाँ पर bishop cross f7 check king takes f7 queen h5 check king e6 queen f5 check king e6 king e7 में भी lossing है यहाँ पर क्यों कि bishop g5 check आ रहा है after king e7 bishop sacrifice pontex bishop और queen f7 meeting one तो यह एक trap है और इसमें अगर main line क्या है queen h5 check में king e7 जाता है इस game में अलब कि कुछ moves वापस देख लेते हैं जैसे आपने check दिया और यहाँ पे पहले से king e7 गया जैसे कि हमने देखा कि उपर आता है तो आप f5 check देते हैं तो यहाँ क्या करना है king e7 में भी bishop sacrifice आएगा अब देखो pawn takes d6 में same mate है और अगर king takes d6 किया तो यहाँ पे king king takes d7 में queen c5 check king d6 उसके बाद d5 check king e5 discover check d6 king cross e4 और here queen c5 check sorry king cross e4 king cross e4 तो नहीं करेगा सायर क्योंकि king cross e4 में knight e2 check में आ रही है यहाँ पे king अगर e6 जाता है जैसे king cross e4 में knight check king के पास ज्यादा space नहीं है और यहाँ पे game खता है अच्छा king e6 अगर जाते है king e6 में आपको क्या करना होगा king d5 चाहिए और यहाँ भी game खता है तो यह थी accepted वाली game की सारी traps king's gambit accepted इसके बाद और भी accepted की traps हमें 1,2,3,4,5 फाइव और भी देखनी है वो next video में मैं आपको दिखाऊंगा उसके बाद king's gambit decline की भी traps देखेंगे और fox bear gambit भी देख लेंगे तो यह सारी traps देखने के लिए चैनल को subscribe करना मत बुलें दूस्तों जल ही मिलेंगे जय ही जय गुटार्ट